हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे साइकोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिल सके। चलिए आज के क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, अधिगम तक पहुंचाने के राजमार्ग को कहते हैं। ऑप्शंस दिए हैं उद्दीपन, प्रवाहिता, संवेदना या अभिप्रेरणा। तो यहाँ पे हमें बोला है कि अधिगम तक पहुँचाने के राजमार्ग को क्या कहते हैं। तो ये जो डेफिनेशन है, ये जो अभी आपकी परिभाषा है, ये दी गई थी स्किनर के द्वारा और उन्होंने ये बोला था कि जो अभिप्रेरणा है ऑप्शन नंबर फोर्थ, उसके बारे में बोला था कि अभिप्रेरणा जो है वो क्या है, सीखने के लिए राजमार्ग है। तो वहीं से ये सेंटेंस बना है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोई भी आंतरिक कारक अथवा अवस्था जो क्रिया आरंभ करने तथा बनाए रखने की प्रवृत्ति रखती है कहलाती है। ऑप्शंस है अधिगम, बुद्धि, सृजनशीलता या अभिप्रेरणा। तो यहाँ पे भी हमें एक स्टेटमेंट दिया गया है और इसके बारे में पूछा है कि कोई भी आंतरिक कारक या अवस्था जो कि क्या करेगी आपको किसी भी क्रिया को प्रारंभ करने और फिर उसे बनाए रखने की जो प्रवृत्ति है उसे आप क्या कहेंगे, अधिगम, बुद्धि, सृजनशीलता या अभिप्रेरणा। तो यहाँ पे इसमें भी ऑप्शन नंबर फोर्थ आपका करेक्ट हो जाएगा कि अभिप्रेरणा ही एक ऐसा आंतरिक कारक या अवस्था है जो क्या करेगी, किसी भी क्रिया को आरंभ और उसे बनाए रखने के लिए अभिप्रेरणा जरूरी है। तो ये जो परिभाषा थी ये आपको दी गई थी गिलफोर्ड के द्वारा। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं डायरेक्ट डेफिनेशन से ही पूछ लिए जाते हैं, इसलिए परिभाषा को भी थोड़ा आप पढ़िएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सा अभिप्रेरणा का घटक नहीं है। ऑप्शंस दे रखे हैं अंतर्नोद, आवश्यकताएं, प्रोत्साहन या रटन स्मृति। तो बात जब होगी अभिप्रेरणा की तो यहाँ पे अंतर्नोद भी इससे रिलेटेड है, आवश्यकताएं भी इससे रिलेटेड है, प्रोत्साहन भी इससे रिलेटेड है, लेकिन रटन स्मृति जो है वो इससे किसी भी तरह से इसका कोई संबंध नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो करेक्ट हो जाएगा कि ये क्या है, अभिप्रेरणा का घटक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसके अनुसार प्रेरणा सीखने के लिए राजमार्ग है। ऑप्शंस दिए हैं स्किनर, गेट्स, शेफर या थॉम्सन। तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो स्किनर थे ऑप्शन नंबर वन, उनके उनके अनुसार क्या था कि जो प्रेरणा है वो सीखने के लिए राजमार्ग है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये है आपका ऑप्शन नंबर वन स्किनर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे हमें इस क्वेश्चन में दो कॉलम दिए हैं, सूची वन और सूची टू। एक साइड हमें दिए हैं मूल प्रवृत्ति, एक साइड हमें दिए हैं संवेग। तो इन चारों मूल प्रवृत्तियों को आपको इन सारे संवेग के साथ मैच करना है। तो यहाँ पे आप देखिए, पलायन जो है वो भय के साथ जाएगा, शरणागति आपका मिलेगा करुणा के साथ, युयुत्सा की बात करें तो वो जाएगा आपका क्रोध के साथ, और निवृत्ति जो है वो मैच होगी किसके, घृणा के साथ। तो अब इनके अकॉर्डिंग जो नीचे कोड्स दिए हैं उनमें आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो यहाँ पे आपका सही है, ये करेक्टली मैच है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैस्लो की मानव आवश्यकता में शामिल है शारीरिक सुरक्षा, स्नेह, सम्मान या आत्मसिद्धि। तो यहाँ पे भी आपको जो दिए हैं उनमें से हमें कोड्स के अनुसार बताना है कि कौन से जो हैं वो मैस्लो की मानव आवश्यकता में शामिल हैं। तो एक तीन पाँच है, तीन चार पाँच है, दो तीन चार है या फिर सारे के सारे हैं। तो बात करें कि मैस्लो ने जो मानव आवश्यकताएं बताई थी तो उन्होंने शारीरिक को भी इंक्लूड किया था, सुरक्षा को भी किया था, स्नेह को भी किया था और सम्मान और आत्मसिद्धि भी किया था। तो यहाँ पे तो ये सारे के सारे ही शामिल हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। उन्होंने क्या बताया था, उन्होंने कुछ इस तरह से बताया था कि यहाँ पे जो आपकी नंबर वन पे जो आएगी वो आएगी आपकी शारीरिक, जो जैविक आवश्यकताएं जो होती हैं वो शारीरिक आ गया आपका नंबर वन पे। उसके बाद उन्होंने की थी बात किसकी, सुरक्षा की। सेकंड नंबर पे आपकी सुरक्षा आ गई, यहाँ से देख लीजिए आप, फर्स्ट नंबर पे ये हो गया, सेकंड नंबर पे सुरक्षा, तीसरे नंबर पे आपके स्नेह बताया था, चौथे नंबर पे सम्मान और पांचवें पे आत्मसिद्धि। जिस ऑर्डर में हमें यहाँ दिए गए हैं उसी ऑर्डर में इसमें इनको अरेंज किया था इन्होंने। तो ये सारे के सारे ही क्या थे, मैस्लो की मानव आवश्यकता में शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मानव व्यवहार की अभिप्रेरणात्मक विशेषताओं को क्रमानुसार लगाइए। आवश्यकता, अंतर्नोद में कमी, लक्ष्य की प्राप्ति, अंतर्नोद और लक्ष्य निर्देशित व्यवहार। तो यहाँ पे हमें इनको ऑर्डर में अरेंज करना है। तो सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले हमें किसी न किसी चीज़ की आवश्यकता महसूस होगी, तो ये आपका फर्स्ट हो गया। जब आपको आवश्यकता महसूस होगी तो फिर क्या होगा, तो उसकी वजह से आप में अंतर्नोद होगा, तो ये आपका सेकंड हो गया। फिर जब अंतर्नोद आ गया तो आप क्या करेंगे, जो भी आपका लक्ष्य है उसके लिए लक्ष्य निर्देशित व्यवहार करेंगे, तो ये तीसरे नंबर पे आया। और जब आप लक्ष्य निर्देशित व्यवहार करेंगे तो आपको सीधी सी बात है लक्ष्य की प्राप्ति हो ही जाएगी। और जब लक्ष्य प्राप्त हो गया तो हमें क्या हो जाएगा, अंतर्नोद की कमी हो जाएगी, क्योंकि वो जो आवश्यकता थी वो हमारी पूरी हो गई। तो यहाँ पे ये आ गया आपके पाँचवें नंबर पे। तो इनके अनुसार जब आप देखोगे तो कौन सा वाला कोड आपको सही लगेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, वन फोर फाइव थ्री टू। तो ये जो है ये बिल्कुल सही से अरेंज किए हुए हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपलब्धि अभिप्रेरणा का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? ऑप्शन दिए हैं मैक्लीलैंड, युंग, वाटसन या फ्रायड। तो यहाँ पे जो उपलब्धि अभिप्रेरणा की बात हुई है, ये जो सिद्धांत था ये दिया गया था ऑप्शन नंबर वन मैक्लीलैंड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैस्लो के अभिप्रेरणा सिद्धांत में कितने प्रेरक हैं? ऑप्शंस हैं एक, तीन, छः या पाँच। तो अभी जैसे हमने बात करी थी कि उन्होंने कितने कितने प्रेरक बताए थे, उन्होंने बताए थे ऑप्शन नंबर फोर्थ पाँच, जिसमें से उन्होंने पहला बताया था शारीरिक, उसके बाद बताया था सुरक्षा आपके, तीसरे नंबर पे उन्होंने बताया था जो ये होती हैं बिलोंगिंग्स, रिश्ते जो होते हैं, स्नेह जो बताया था, चौथे पे उन्होंने बताया था सम्मान, और पांचवे पे उन्होंने क्या बताया था आत्मसिद्धि। तो टोटल उनके पाँच प्रेरक थे। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में अध्यापक के लिए सर्वोत्तम कथन कौन सा है? ऑप्शंस है अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करता है, सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सिखाता है, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है, या विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। तो यहाँ पे हमें बताना है कि चारों में से सर्वोत्तम कथन कौन सा है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है आपका वो सबसे बेस्ट है कि एक शिक्षक क्या करेगा कि विद्यार्थियों को हमेशा सीखने के लिए प्रेरित करेगा। तो ये बहुत सही चीज़ है। तो यहाँ पे ये सबसे बेस्ट आपका हो जाएगा option number three. Next question देखिए, पावलोव द्वारा निम्नलिखित में से किस अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया? ऑप्शन हमें दिए हैं प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत या सूझ का सिद्धांत। तो यहाँ हमसे पूछा है पावलोव के बारे में। तो पावलोव ने जो सिद्धांत दिया था कौन सा? ऑप्शन नंबर टू शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, जिसे हम क्या बोलते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग। तो ये वाला जो सिद्धांत था ये आपके दिया गया था पावलोव द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब दो अभिप्रेरणाएं आपस में मेल नहीं खाती हैं तो परिणाम क्या होता है? ऑप्शंस हैं दुख, कुंठा, द्वंद्व या प्रत्याहार। तो यहाँ पे जब भी जब भी कभी भी कोई भी दो अभिप्रेरणा आपस में मेल नहीं खाएंगी तो उसकी वजह से जो होगा वो आपका द्वंद्व हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट है कि जब भी दो अभिप्रेरणाएं मेल नहीं खाएंगी तो उनका जो परिणाम होगा वो आपका द्वंद्व हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंतर्नोद सिद्धांत के अनुसार अंतर्नोद के कारण अभिप्रेरणा होती है। अंतर्नोद किस पर आधारित है? ऑप्शंस हमें दिए हैं मूल प्रवृत्ति, प्रलोभन, संज्ञान या आवश्यकता। तो यहाँ पे बात ये हुई है कि अंतर्नोद सिद्धांत के अनुसार क्या बताया कि अंतर्नोद के कारण ही आप में अभिप्रेरणा आएगी, लेकिन बात ये आई कि अंतर्नोद कहाँ से आएगा, अंतर्नोद क्यों आएगा, किस पे बेस्ड है वो। तो अंतर्नोद जो आपका बेस्ड है वो है आपके आवश्यकता पे। जब आपको किसी चीज़ की आवश्यकता महसूस होगी तो फिर आप में क्या होगा, अंतर्नोद डेवलप्ड होगा और फिर आप लक्ष्य लक्ष्य की तरफ क्या करेंगे, कुछ ऐसे कार्य करेंगे कि आपको लक्ष्य प्राप्त हो, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार करेंगे। तो यहाँ पे जो आपका अंतर्नोद है वो किस पर आधारित हुआ, ऑप्शन नंबर फोर्थ आवश्यकता पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्लासिकी अनुबंध में घंटी के प्रति लार की अनुक्रिया है। ऑप्शन हमें दिए हैं U C S, C S, C R या you see are. तो यहाँ पे ये क्या किया है, शॉर्ट फॉर्म दिए गए हैं। तो पूछा यह है कि क्लासिकल कंडीशनिंग जो थ्योरी थी आपका, उसमें घंटी के प्रति जो लार आ रही थी ये कौन सी वाली अनुक्रिया है। तो ये आपकी कौन सी अनुक्रिया है, ये अनुबंधित अनुक्रिया है। तो उसे हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, कंडीशनल रिस्पॉन्स बोलेंगे। तो कंडीशनल रिस्पॉन्स मतलब C R, C for conditional, R for response. तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, T E A double C H, तो टियाक जो है ये कार्यक्रम अधिकांशतः किस प्रकार के बालक के शिक्षण के लिए प्रयोग किया जा सकता है। ऑप्शन हमें दिए हैं श्रवण बाधित बालक, मेधावी बालक, बौद्धिक अक्षमता वाले बालक या ऑटिज्म से जो पीड़ित होते हैं वो बालक। तो यहाँ पे ये वाला जो कार्यक्रम है ये हमारे किसके लिए प्रयोग में लिया जाता है, ये ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है आपके कि जो ऑटिज्म से जो पीड़ित बालक होते हैं उनके लिए ये वाला कार्यक्रम प्रयोग में लिया जाता है। और इसका जो फुल फॉर्म है वो आपका है treatment and education of autistic and communication handicapped children. बात करें इसी से रिलेटेड एक ये भी है कि जो आपका दो अप्रैल होता है, दो अप्रैल को क्या मनाया जाता है, वर्ल्ड ऑटिज्म डे। तो ये भी कुछ याद रखिएगा आप, वर्ल्ड ऑटिज्म डे मनाया जाता है दो अप्रैल को हर साल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा। ऑप्शन ये हैं, शिक्षार्थियों को एक दिशा में सोचने के लिए योग्य बनाती है, शिक्षार्थियों में सीखने के प्रति रुचि का विकास करती है, शिक्षार्थियों की स्मरण शक्ति को पैना बनाती है, या पिछले सीखे हुए को नए अधिक से अलग करती है। तो यहाँ पे हमें बताना है कि चारों ऑप्शंस में से कौन सा करेक्ट हो जाएगा अभिप्रेरणा के बारे में। तो अभिप्रेरणा की जब हम बात करेंगे तो अभिप्रेरणा क्या करेगी कि शिक्षार्थी जो हैं, जो भी आपके स्टूडेंट हैं, उनको सीखने के प्रति रुचि डेवलप कर देगी उनके अंदर। तो यही अभिप्रेरणा होती है। तो ऑप्शन नंबर टू जो है आपका वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक अधिगम विकलांगता जिसमें लिखावट में कठिनाई शामिल है कहलाता है। ऑप्शंस हैं डिसलेक्सिया, डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया या ध्यान अभाव अति सक्रियता विकार। तो यहाँ पे बात ये हुई है कि एक अधिगम विकलांगता है जिसमें क्या प्रॉब्लम है, जिसमें लिखावट में कठिनाई महसूस होगी, तो उसको जो हम बोलेंगे वो हो जाएगा आपका option number three dysgraphia. Dysgraphia में क्या होता है कि बच्चे को लिखने में समस्या होती है। वहीं बात करें डिसलेक्सिया की, तो डिसलेक्सिया जो है आपका पठन संबंधी विकार है।
इसमें पढ़ने में प्रॉब्लम हो जाएगी। और डिस्कैलकुलिया जो है, डिस्कैलकुलिया में क्या होती है, जो मैथ्स, आप एक तरह से इसको मैथ्स से रिलेट कर सकते हैं कि कैलकुलेशंस से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हो, होती हैं, तो क्या होगा, डिस्कैलकुलिया से पीड़ित जो बच्चा है वो कैलकुलेशंस ईजीली नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि एक बच्चा 16 को 61 लिखता है तथा 6 और डी के मध्य अंतर नहीं कर पाता तो यह है दृष्टि दोष, सीखने अक्षम, मानसिक दोष या मानसिक क्षय। तो यहाँ मैं कंडीशन दे दी कि एक बच्चा क्या कर रहा है, 16 को 61 लिख दिया और 6 और डी में वो डिफरेंस नहीं कर पा रहा, तो ये क्या है? तो ये है आपकी अधिगम अक्षमता, मतलब ऑप्शन नंबर 2 आपका सीखने सीखने में वो क्या है, अक्षम है वो बच्चा। और ये जो ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें क्या कर रहा है, रियलिटी में वर्ड क्या है, 16 है यहाँ पे लेटर नंबर, लेकिन वो क्या करेगा, उसको उल्टा 61 लिख देगा। ऐसे ही आपका 6 है, उसको वो क्या कर देगा, 9 बना देगा, उसको डिफरेंस नहीं समझ में आ रहा। ये आपका स्मॉल बी है, इसको स्मॉल डी बना देगा। तो ये जो चीज़ें होती हैं ये आपकी डिसलेक्सिया में होती है, पठन संबंधी विकार में, कि वो चीज़ें उसको उलट पुलट नज़र आती है तो वो ढंग से नहीं पढ़ पाता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा वंशानुक्रम का नियम नहीं है? ऑप्शंस हैं समानता, भिन्नता, प्रत्यागमन या अभिप्रेरणा। तो यहाँ क्या पूछा कि वंशानुक्रम के जो नियम थे उनमें से इन चारों में से कौन सा नहीं है। तो समानता का नियम था, भिन्नता का नियम भी था, प्रत्यागमन का नियम भी था, लेकिन अभिप्रेरणा का कोई नियम वंशानुक्रम में नहीं था। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है वो करेक्ट हो जाएगा कि ये वंशानुक्रम का नियम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्यार्थियों को उनकी प्रगति के विषय में जानकारी देने से विद्यार्थी प्रसन्न होते हैं, उत्साहित होकर अच्छा कार्य करते हैं, नियमित हो जाते हैं या हतोत्साहित हो जाते हैं। तो यहाँ ये बोला है कि विद्यार्थियों को आपने उनकी प्रगति के बारे में बताया, तो उस जानकारी को प्राप्त करने के बाद बच्चे प्रसन्न हो जाएंगे या जो भी ऑप्शंस दिए हैं उनमें से क्या हो जाएगा। तो उसमें से आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू कि बच्चे क्या होंगे, उत्साहित हो जाएंगे और अच्छा कार्य करेंगे। तो यहाँ पे एक तरह से ये अभिप्रेरणा की तरह काम करेगा। तो आपका ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है फ्रेंड्स। इस क्वेश्चन का जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चंस हैं, अभिप्रेरणा एक वह प्रक्रिया नहीं है जो, यह ध्यान रखिएगा अभिप्रेरणा नहीं है पूछा है हमसे कि अभिप्रेरणा वह प्रक्रिया नहीं है जो व्यवहार को ऊर्जित करती है और उसे बनाए रखती है, व्यवहार को निर्देशित और नियमित करती है, व्यवहार को प्रत्यक्ष अवलोकनीय बनाती है या व्यवहार को चयनित और लक्ष्योन्मुख करती है। तो यहाँ पे इसका जो भी आंसर आपके अकॉर्डिंग हो वो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज के सेशन में फ्रेंड्स इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.